नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Kautilya Classes में आपका हार्दिक स्वागत है, आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज हम बात करेंगे लोको पायलट के बैच के बारे में और लोको पायलट के बारे में। तो और बड़े आराम से और ध्यान से चीज़ों को सुनना और समझना। जो लोको पायलट, जिसे असिस्टेंट लोको पायलट नाम से हम जानते हैं, ALP. पहली बात है कि ALP के फॉर्म कौन अप्लाई कर सकता है, तो इसके फॉर्म जिसने ITI कर रखी है। ITI कौन से ट्रेड में, जैसे Electrician Trade में है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड में, फिटर में है, डीजल मैकेनिक में, इस प्रकार की बहुत सारी ट्रेडें हैं जिसके अंतर्गत उन्होंने ITI कर रखी है, वो फॉर्म फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है। या उसने डिप्लोमा कर रखा है और या फिर उसने बीटेक कर रखा है, वो इसके लिए एलिजिबल है। जब ALP का फाइनल सिलेक्शन होता है तो इसमें तीन स्टेज होते हैं। ALP का स्टेज तीन होते हैं। सबसे पहला होता है आपके CBT 1, फिर यहाँ पर जो दूसरा स्टेज आएगा उसको CBT 2 कहते हैं, और जो तीसरा स्टेज होगा जिसे साइको टेस्ट कहते हैं, यानी कि CBAT, computer based aptitude test. इसमें हमारे पास यदि मान लो एन पदों की भर्ती है तो यहां से 20 गुना बच्चों को पास किया जाता है। CBT 1 में यदि हमारे पास इस भर्ती के लिए एन पद है तो टोटल CBT 1 में जो एग्जाम देंगे तो टोटल कितने कैंडिडेट को पास किया जाएगा, तो एन इंटू ट्वेंटी यानी बीस गुना को पास किया जाएगा। CBT 2 के बाद में जो साइको टेस्ट होता है उसके लिए आठ गुना बच्चे बुलाए जाते हैं और फिर यहां से फाइनल सिलेक्शन निकलता है वो एन स्टूडेंट है। और यहां पर जो एग्जाम देने आते हैं वो बहुत सारे बच्चे आते हैं, और लेकिन फाइनल सिलेक्शन तो उतने ही होंगे जितने पद हैं, ठीक है। तो इसमें पहला स्टेज है CBT 1, फिर CBT 2, फिर CBAT, ये स्टेज होता है। अब जो ये हमारे सबसे पहला स्टेज CBAT 1 जो नाम से दिया गया है, इसमें होता क्या है वो थोड़ा सा ध्यान से समझ लो। ये जो CBAT first है, इसका जो सिलेबस है, इसके सिलेबस में मैथ्स है, इसके सिलेबस में रीजनिंग है, इसके सिलेबस के अंदर आपके पास साइंस है और इसके अब जो है वो India GK and current affair भी है। पहले केवल करंट अफेयर पूछा जाता था, अब की बार इंडिया जीके भी पूछेंगे, तो India GK plus current affair है। सीबीटी टू आएगा तो ये जो एग्जाम होगा ये इसमें दो पेपर होंगे, एक तो होगा पेपर फर्स्ट, एक होगा पेपर सेकंड। जो पेपर सेकंड है केवल ट्रेड के बारे में बताता है, लेकिन जो पेपर फर्स्ट है इसका जो सिलेबस है वो एक तो वही है, मैथ हो गई, रीजनिंग हो गई, साइंस हो गई, इंडिया जीके हो गई, लेकिन इसके अलावा जैसे आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन होगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग होगी, जो आपके पास पर्यावरण होगा, आईटी लिटरेसी होगी और इसके अलावा ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ होगा। ये सब कुछ इसके सिलेबस के अंतर्गत आता है। ये केवल जो है आपके पासिंग मार्क्स के लिए, ओनली क्वालिफाई होता है पेपर सेकंड तो, और पेपर फर्स्ट जो है ये आपके मेरिट बनाता है। उसके बाद सीबीएटी होगा जो फाइनल मेरिट, फिर इसके भी कुछ अंक जुड़ेंगे और कुछ अंक इसके जुड़ेंगे, यानी सेवेंटी परसेंट तो इसके जुड़ते हैं, थर्टी परसेंट इसके जुड़ते हैं, टोटल हंड्रेड परसेंट से मेरिट बनती है। ये इसका प्रोसेस रहता है। तो इस भर्ती, ये भर्ती एक तरीके से टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों चीज़ों को मिला के, और जितनी भी टेक्निकल भर्ती आती है उसमें नॉन टेक्निकल पोर्शन आता है। तो यहाँ पर ये तो जो कॉमन पोर्शन है वो तो यहाँ पर भी है, लेकिन इसके बाद में पिछली बार जो आईटीआई के बच्चे गड़बड़ जाले में रह गए थे वो है वर्कशॉप कैलकुलेशन, ड्राइंग का सवाल तो एक ही पूछा था, पर्यावरण, आईटी लिटरेसी और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी को हल्के में ले लिया था इस कारण, और यहाँ पर न्यूमेरिकल ज्यादा पूछे गए थे। टेक्निकल सब्जेक्ट है और बहुत ही बेहतरीन मेहनत करनी होगी तब जाके इसमें सिलेक्शन होता है। तो इस लोको पायलट का जो सेमिनार है, सेमिनार के साथ ही बैच प्रारंभ हो रहा है। सेमिनार है वो 22 जून को है, 22 जून को है। सेमिनार सुबह 8 बजे होगा। 22 जून को सेमिनार सुबह 8 बजे होगा। क्लियर? अब देखो कि यहां पर आपके पास ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों बैच अवेलेबल रहेंगे।
आप इसमें चाहें तो दोनों प्रकार से आप एडमिशन ले सकते हैं। चाहें तो सीबीटी वन का केवल लेना चाहते तो सीबीटी वन का ले लें, और CBT one plus CBT two लेना चाहें तो इसका भी ले लें। यदि सीबीटी वन का केवल लेते हैं एडमिशन तो इसकी फीस है आठ हज़ार रुपये, और यदि आप सीबीटी वन और सीबीटी टू का लेना चाहते हैं तो इसकी फीस है बारह हज़ार रुपये। इसकी फीस रहेगी बारह हज़ार रुपये। ठीक है, अब देख लो सीबीटी वन में केवल ये पोर्शन रहता है और सीबीटी टू में ट्रेड भी रहती है, ये पोर्शन भी रहता है, वर्कशॉप कैलकुलेशन, ड्राइंग, पर्यावरण, आईटी लिटरेसी और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ सारे रहते हैं। तो ये रहेगा आपके जो कौन से मोड में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, सीबीटी वन या सीबीटी वन प्लस टू। ये जो बैच होगा ये तकरीबन तीन से चार माह लगेंगे और इस बैच को छः महीने लगेंगे। ठीक है भाई, ये टाइम ड्यूरेशन मैंने आपको बता दी है और बैच की फीस बता दी है। बैच है कब से, बाईस जून से है। और ये बैच कहाँ स्टार्ट होंगे, तो बैच ये जयपुर जयपुर सेंटर पे है। और यदि जो जोधपुर सेंटर पे एडमिशन लेना चाहते हैं उसका थोड़ा टाइमिंग अलग रहेगा, डेट वही है। जोधपुर सेंटर पर जो टाइमिंग है साई चार से सात बजे है भाई, चार से सात बजे जोधपुर सेंटर पर। और ये सुबह आठ से बारह जो है वो जयपुर सेंटर पे है, ये जयपुर सेंटर पे और ये जोधपुर सेंटर पे। टेक्निकल जितना भी पोर्शन है सारे मेरे निर्देशन में होगा और लगभग पोर्शन जो मैं पढ़ाता आया हूँ तो वो मेरे द्वारा ही पढ़ाया जाएगा, जिसमें आपको किसी प्रकार की चिंता नहीं करनी है। आपके रेगुलर टेस्ट, रेगुलर प्रैक्टिस उसी हिसाब से होगी जिस टेक्निकल भर्तियों में हमने हमेशा से लगातार कराया करवाता आए हैं। पिछले लोको पायलट में शानदार परिणाम के साथ Kautilya Classes शीर्ष स्थान पर रहा पूरे राजस्थान में, जिसमें 750 से अधिक सिलेक्शन दिए, जिसकी फोटो वगैरह आपको कॉलेज के कैंपस में लगी हुई मिलेगी। जोधपुर वाले में तो लगी हुई है बहुत सारी, जयपुर वाले में पहले लगी हुई थी, फिर उन्होंने हॉल को बड़ा कर दिया था तो वो फोटो <laughs> समेट के साइड में रख दी। अब वापस उसको सभी फोटो लगा जाएगी, क्योंकि वो जो बीच में था ना पार्टीशन, उसके ऊपर पूरे पूरे पोस्टर लगाए हुए थे, बट विद्यार्थी ज़्यादा होने के कारण उनको हॉल को एक किया गया था, तो वो वापस अब लगाया जाएगा। तो 750 प्लस सिलेक्शन है, जिसको आप ए वेब सब जगह आपको पता होगा, आपने देखा होगा। तो मेहनत कीजिएगा तो आपको निश्चित रूप से अच्छा परिणाम आएगा। और लोको पायलट है वो सेफ्टी कैटेगरी है, इसका निजीकरण नहीं हुआ है। तो यदि जो लोको पायलट की तैयारी करना चाहते हैं वो जुट जाइए, वो लग जाइए, मेहनत करना प्रारंभ कर दीजिएगा। आपकी आईटीआई के यदि आप बच्चे हैं तो आपकी कमी मैथ्स रहती है और थोड़ी साइंस रहती है, इसके ऊपर ज़्यादा काम करना पड़ेगा। और जो आपके बीटेक के बच्चे हैं या डिप्लोमा के हैं, उनका जीके का पोर्शन में और साइंस के पोर्शन में थोड़ी सी दिक्कत आती है, मैथ में इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। तो जो भी आपका कमज़ोर भाग है उसको कमजोरी को हटाइए, बेहतरीन कीजिए। और मिलते हैं बैच में 22 जून को। जयपुर एंड जोधपुर दोनों सेंटर का मैंने आपको टाइम बता दिया है। धन्यवाद, थैंक यू.